अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अच्छा, सबसे पहले तो ये देख लें कि पार्ट्स मैं आपको बता दूंगा इसके। हम जो है वो Injection Molding के बारे में आज जो है वो स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। तो इंजेक-, Injection Molding बेसिकली प्लास्टिक की की जाती है। इसके ज़रिए कोई भी आप किसी भी शेप की, मतलब आपने एक इंजेक्शन मोल्ड बनाया हुआ होता है, कैविटी बनाई हुई होती है, डिज़ाइन की हुई होती है, ठीक है, और उसमें इंजेक्ट करते हैं आप मोल्टन प्लास्टिक को, सही है। प्लास्टिक को, यानी इस, इसका बेसिक प्रिंसिपल ये है कि आप प्लास्टिक को पहले मेल्ट करते हैं और फिर प्लास्टिक को इंजेक्ट करते हैं। और प्लास्टिक को जो आप इंजेक्ट करते हैं तो वो किस चीज़ के ज़रिए होते हैं करते हैं, एक टर्निंग स्क्रू होता है। तो मैं एक एक करके आपको यहाँ पे सारे पार्ट्स बता देता हूँ पहले। देखें, अब होता है क्या है, सबसे पहले तो कि प्लास्टिक के ना पैलेट्स मिलते हैं, मतलब छोटे-छोटे प्लास्टिक के पीसेस होते हैं, पॉलीमर होता है प्लास्टिक, ठीक है। तो, तो प्लास्टिक के जो है वो पैलेट्स मिलते हैं। तो यहाँ पे अगर आप गौर करें, प्लास्टिक पैलेट्स ये येलो कलर में दिखाए हुए हैं, ठीक है। अब ये प्लास्टिक पैलेट्स जो भी जहाँ से भी सप्लाई से आएंगे फिर आप यूज़ करते हैं। अब ये जो फनल जैसी चीज़ आपको नज़र आ रही है ना, जाहिर सी बात है आप उसको पहले प्लास्टिक को अपनी मशीन में इनपुट करेंगे, उसको प्लास्टिक को डालेंगे उसमें मशीन में, तो वो इस फनल टाइप चीज़ के ज़रिए डालते हैं। इसको हम फीड हॉपर बोलते हैं। फीड का मतलब किसी चीज़ को आप उस मशीन के अंदर फीड कर रहे हैं, इनपुट दे रहे हैं उसमें, ठीक है। तो इसको फीड हॉपर कहते हैं, याद रखिएगा इसका नाम। फिर होता है कि आप जाहिर सी बात है आपको प्लास्टिक को पिघलाना भी है, ठीक है ना। तो जब आपको प्लास्टिक को पिघलाना है तो आपको हीटर्स भी चाहिए होंगे। तो यहाँ पे हीटिंग एलिमेंट्स लगे होते हैं, ठीक है, हीटिंग एलिमेंट्स लगे होते हैं। वो इसके मुख्तलिफ मेथड्स होते हैं कि रेजिस्टेंस हीटिंग भी होती है, ठीक है। यूजुअली रेजिस्टेंस हीटिंग भी आप कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस से हीट काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस होती है। वैसे ही जैसे आपकी उसमें क्या नाम है इलेक्ट्रिक केटल में और इलेक्ट्रिक आयरन वगैरह में प्रोड्यूस होती है, ठीक है। लेकिन और दूसरे मेथड्स भी इसमें एम्प्लॉय किए जाते हैं। फिर ये साथ में लिखा हुआ नज़र आ रहा है आपको थर्मोकपल्स। थर्मोकपल्स बेसिकली ना, ये थर्मोकपल्स किसी सरफेस के अगर आपको टेम्परेचर को मेंटेन रखना होता है और उसको पता करना होता है टेम्परेचर कितना है, तो आप थर्मोकपल्स यूज़ करते हैं। क्योंकि जाहिर सी बात है यहाँ पे टेम्परेचर का बहुत अहम किरदार है। एक तो आप ये भी देखेंगे कि प्लास्टिक मेल्ट हो जाए, और फिर आप ये भी देखेंगे कि मेल्ट होने के बाद वो यहीं पे इस वाले फेज़ में ही कहीं सॉलिडिफाई ना हो रहा हो, ठीक है। सॉलिडिफाई तो उसे आगे जाके वहाँ मोल्ड में होना होता है, ठीक है, यहाँ पे नहीं होना होता।
ये तो एक बैरल है ना, बैरल मतलब एक कंटेनर है सिलेंड्रिकल कि जिसके अंदर अभी आपने आ, क्या नाम है प्लास्टिक को फीड किया है, ठीक है। तो थर्मोकपल्स आप लगाते हैं, टेम्परेचर्स को चेक करते हैं। अब थर्मोमीटर से ही डिफरेंट होता है। अब ऐसी बात है जैसे आपको अगर पानी में या किसी चीज़ का टेम्परेचर चेक करना होता है तो आप थर्मोमीटर यूज़ करते हैं। आप किसी पानी में या लिक्विड में तो थर्मोमीटर डाल देंगे, लेकिन जो सॉलिड सरफेसेस होती हैं ना उसके टेम्परेचर जब आप चेक करते हैं तो थर्मोमीटर से इफेक्टिवली वो नहीं लिए जा सकते टेम्परेचर्स एक्यूरेटली, ठीक है। क्योंकि आप खुद सोचें, आपके पास अगर एक छोटा सा कोई पीस हो, उसका आपको टेम्परेचर चेक करना हो तो उस पर आप थर्मोमीटर टच कर करके तो नहीं देखेंगे ना। तो बिल्कुल इसी तरह सॉलिड सरफेसेस पे हम थर्मोकपल्स यूज़ करते हैं और टेम्परेचर रेंज को नोटिस में रखते हैं। यहाँ गेट है, गेट बेसिकली वो हिस्सा है जहाँ बस जो इंजेक्शन मोल्ड है, जो कैविटी है, वहाँ पे एंट्रेंस एक तरह से मोल्टन प्लास्टिक। ये अच्छा यहाँ लिखा हुआ है बैरल, बैरल मतलब ये पूरा जो एक कंटेनर है। अब इसका ना क्रॉस सेक्शन दिखाया हुआ है आपको, मतलब उसको काट के दिखाया, सेक्शनिंग की है ताकि आप एक एक पार्ट क्लियर हो जाए। ये ऐसे कटा हुआ थोड़ी होता आधा, ये तो पूरा गोल होगा, ठीक है, आपको काट के दिखाया हुआ है। फिर turning screw, turning screw basically जब ये थ्रेड्स टर्न होती हैं, ये जो टर्निंग स्क्रू है ये आगे बढ़ता है स्क्रू, ये जब आगे बढ़ता है तो फिर ये उसमें मोल्टन प्लास्टिक को फिर इंजेक्ट कर देता है, किसमें, कैविटी में, या आप मोल्ड कह लें, इंजेक्शन मोल्ड में, ठीक है, सांचे में। अब ये दिखा रहे हैं कि रेड कलर, यहाँ पे तो देखें येलो में था, इसमें यहाँ पे ये बेसिकली येलो कलर से जो दिखाया हुआ है ये प्लास्टिक ही है, मतलब ये दिखा रहे हैं आपको प्लास्टिक के पैलेट्स, जो छोटे छोटे पीसेस होते हैं। फिर ये यहाँ पे दिखा रहे हैं कि जैसे जैसे यहाँ पे अंदर हीटिंग हो रही है तो ये देख रहे हैं आप कलर चेंज हो रहा है, ऑरेंज होता जा रहा है और फिर यहाँ पे आके रेड हो गया, मतलब बिल्कुल जो है ना वो बिल्कुल पिघला हुआ मोल्टन स्टेट में और बहुत ही गर्म है। और अब इसको इंजेक्ट किया जा रहा है। ये जो आपको दरमियान में नज़र आ रही है ना, कुछ आपको शायद यू शेप की नज़र आ रही होगी कैविटी, मतलब इसको आप थोड़ा क्रॉस में इस तरह करके देखें तो आपको कैविटी नज़र आ रही होगी जहाँ ये जो मोल्टन प्लास्टिक है ये इंजेक्ट होने वाला है, आने वाला है अंदर, ठीक है। तो यही वो इंजेक्शन मोल्ड है। लिक्विफैक्शन बताया हुआ है, मोल्ड अभी एम्प्टी है, यानी जहाँ तक आपको ये रेड कलर से शो हो रहा है वो तो मोल्टन प्लास्टिक है और उसके आगे का जो एम्प्टी हिस्सा है ना वही मोल्ड है, ठीक है। ये दिखा लिखा हुआ भी है इसमें इंजेक्शन मोल्ड आगे का हिस्सा। फिर ये देखें, ये दिखाया हुआ अगले फेज में दिखाया हुआ कि ये देखें फिल हो गई कैविटी। यहाँ पे देखें खाली था, यहाँ पे फिल हो गया, ठीक है। अब जब ये फिल होगा तो यहाँ पे ना कूलेंट्स भी फ्लो हो रहे होते हैं, तो जब कूलेंट्स भी फ्लो हो रहे होते हैं अलग से ट्यूब्स में तो ठंडक होती है, तो सॉलिडिफाई हो जाता है। सॉलिडिफाई हो जाता है तो ये क्लैंपिंग खुल जाती है और ये पार्ट नीचे गिर जाता है और फिर दोबारा क्लैंप बंद हो जाता है, फिर से ये प्रोसेस चलता है। तो इस तरह चलता है कुछ इसमें ना। अब ये इसमें ये पार्ट भी दिखाया हुआ है कि वो मोल्डेड पीस जो है वो ऐसा है। अब यहाँ आपको लग रहा होगा ये क्या है कि लेफ्ट हैंड साइड पे पूरा गोल है और राइट हैंड साइड पे आधा कटा हुआ है, तो वो मैं इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये आपको सेक्शन करके दिखाया है। Injection Molding मशीन का एक सेक्शन आधा काट के दिखाया हुआ है, तो पीस का भी आधा हिस्सा दिखाएंगे। असल में तो पीस पूरा है और असल में तो ये Injection Molding मशीन भी पूरी गोल होगी, मतलब आगे का हिस्सा जो है वो रेक्टेंगुलर और पीछे का हिस्सा पूरा सर्कुलर होता है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे क्योंकि क्रॉस सेक्शन करके दिखाया हुआ है इसलिए आपको ऐसा लग रहा है, ठीक है। ज़ाहिर है जब तक क्रॉस सेक्शन नहीं करेंगे तो आपको पार्ट्स वाज़े कैसे होंगे, ऊपर से कोई चीज़ देखें तो अंदर की चीज़ तो नहीं पता चलती ना, ठीक है। तो अच्छा, यहाँ पे एक बात, एक चीज़ और रह गई, वो बता देता हूँ। ये इजेक्टर पिन्स कहलाती हैं, ऑटोमेटिक इजेक्टर पिन्स। ये क्या करती हैं, जैसे ही फिर आपका सॉलिडिफिकेशन हो जाती है ना और क्लैंपिंग ओपन होती है, तो ये इजेक्टर पिन्स क्या करती हैं, पार्ट को आपके जो आपने मोल्डिंग के ज़रिए प्लास्टिक का कोई भी पार्ट बनाया उसको इजेक्ट यानी बाहर फेंक देती हैं, वो नीचे गिर जाता है फिर, ठीक है। अच्छा, प्लास्टिक की बहुत सारी चीज़ें जो है वो Injection Molding से ही बनती हैं, बेशुमार चीज़ें कि बॉटल के कैप्स, बॉटल्स प्लास्टिक वगैरह की पेट बॉटल्स होती हैं, ठीक है, और बेशुमार प्लास्टिक की चीज़ें हैं, टॉयज़ वगैरह सब जो है ये Injection Molding से बनते हैं, ठीक है। अब मैं, मैं चाह रहा हूँ अब इसकी आपको एनिमेशन भी देख लें, ठीक है। साथ ही आप पहले, पहले आपने पार्ट्स देख लिए, अब एनिमेशन देख लेंगे, फिर उसके बाद कुछ चीज़ें, तीन चार चीज़ें और डिस्कस करेंगे और फिर इंशाअल्लाह ताला कंक्लूड करेंगे सेशन को। अब इसमें देखें, ये जो है एक फिनिश्ड पार्ट है प्लास्टिक का, ठीक है, जो आपके सामने रेड कलर से नज़र आ रहा है। ये देखें, इस तरह की मशीन होती है, Injection Molding मशीन पूरी ऐसी होती है, ये टूल है, ठीक है। ये, ये हिस्सा मोल्ड का हिस्सा है आगे का, ठीक है, जहाँ कैविटी है। ये पूरी मशीन है, देखें इस तरह होती है पूरी बंद। ये ऊपर से प्रोटेक्शन के लिए शील्ड वगैरह भी लगी हुई होती है। ये हॉपर है, यहाँ से देखें ऊपर से पैलेट्स डाले जा रहे हैं रेड कलर में प्लास्टिक के, ठीक है। ये देखें हीटिंग एलिमेंट्स लगे हुए हैं, क्यों? ताकि टेम्परेचर राइज हो और फिर यहाँ पे पिघल जाए प्लास्टिक। ये आपका वो टर्निंग स्क्रू है, इसके तीन जोन्स होते हैं, फीड जोन, ट्रांजिशन जोन और मीटरिंग जोन। फीड जोन जो है स्टार्ट वाला है, यानी जिस तरफ से आप फीड कर रहे हैं। ट्रांजिशन दरमियान का होता है और वो लास्ट है।
फीडिंग ग्रेनुलेट एंड मेल्टिंग। अब देखें इसमें अभी क्या हुआ कि वो फीडिंग जब हुई है, ये देखें पिघल गया ये प्लास्टिक। ये जो आपको ब्लू कलर में शो हो रही है ना यहाँ पे, ये ब्लू कलर में कूलेंट्स हैं, ठीक है। मैं रोक देता हूँ। ये देखें कूलेंट बोर्ड्स हैं, ये क्यों होती हैं, इसलिए हैं कि ताकि एक इसके दो पर्पज़ हैं। एक तो ये कि यहाँ पे आपको इस रीजन में जो इंजेक्शन मोल्ड है बेसिकली आगे का, इसमें आपको सॉलिडिफिकेशन भी करवानी है। अब आप ये तो नहीं चाहेंगे कि आपके पार्ट देर देर में बने, आपको जल्दी जल्दी सॉलिडिफिकेशन करवा के अपने पार्ट्स को इजेक्ट करना है ताकि आपकी प्रोडक्शन बढ़े, ठीक है। तो एक तो आपने इसलिए यूज़ की हुई है। फिर दूसरी चीज़ ये कि आपका जो मोल्ड वैसे ओवरऑल है वो देखें, जब चीज़ें हीटिंग होती है ना चीज़ों की, अगर कोई मशीन पे कंटिन्यूसली हीटिंग होए जा रही है होए जा रही है, तो थर्मल स्ट्रेसेस भी जो है ना वो बेयर करती है चीज़, तो उसको भी मद्देनज़र रखा जाता है। तो इसलिए भी ये कूलेंट बोर्ड्स दो पर्पज़ जो है फुलफ़िल कर रही हैं आपकी। एक तो सॉलिडिफिकेशन को आपके फास्ट बना रही हैं, रैपिड है, ताकि जल्दी जल्दी पार्ट ज़्यादा बने, प्रोडक्शन आपकी बढ़े, और फिर ये कि थर्मल स्ट्रेसेस को भी कुछ हद तक ये जो है वो नलीफाई कर रही होंगी, ठीक है, इस यानी मोल्ड के लिए जो इंजेक्शन का मोल्ड है, ठीक है। तो इसको दोबारा ऑन कर देता हूँ मैं। अभी देखें कैसे इंजेक्ट हो रहा है, ये पूरा रेड, ये जो प्लास्टिक था मोल्टन इसके अंदर आ गया। अब कूलिंग हो रही है, कूलिंग हो रही है तो ये देखें ये दिखा रहे हैं सॉलिडिफाई होकर इसका कलर चेंज हो रहा है। अब ये इजेक्टर पिन्स जो है ना, देखें इसे इजेक्ट कैसे करेंगे अभी, ठीक है। ये इजेक्टर पिन्स ने पीछे स्प्रिंग लगे होते हैं, इजेक्ट कर दिया। अब दोबारा से ये प्रोसेस चल पड़ा, फिर से क्लैंपिंग जो है वो ओपन हो जाएगी। डोजिंग कहलाती है ये चीज़ कि जब आप मोल्ड के अंदर एंटर कर रहे होते हैं, देखें इजेक्टर पिन्स ने ऑटोमेटिकली उसको बाहर कर दिया। देख रहे हैं एक के बाद एक पार्ट्स बनते चले जा रहे हैं, बनते चले, कूलिंग होगी फिर वही होगा, क्लैंपिंग जो है वो खुलेगी, इजेक्टर पिन्स बाहर निकाल देंगी इसको, पार्ट इजेक्शन। तो I hope ये बड़ा मज़ेदार सा प्रोसेस है। अगर आप किसी प्लास्टिक की उसमें जाएं, किसी ऐसी फैक्ट्री में, इंडस्ट्री में जहाँ पे ये होता है, ठीक है। सो I hope आपको ये ये समझ आया होगा। अब हम दोबारा से इधर आ जाते हैं। पार्ट्स तो मैंने आपको सारे बता दिए थे। सारे पार्ट्स पहले बताने का मकसद ये था कि आप जब पार्ट्स पहले देख लेंगे तो फिर जब वहाँ पे आ, क्या नाम है, जब प्रोसेस हो रहा होगा एनिमेशन में, अब ज़ाहिर है एनिमेशन में जो आप चीज़ देख रहे हैं असली में भी ऐसे ही होता है प्रोसेस, ठीक है। इसलिए एनिमेशंस बहुत इफेक्टिव होती हैं कि आप एनिमेशंस के ज़रिए चीज़ों को सीखें। फिर आप इंडस्ट्री में भी जाके देखेंगे तो यही प्रोसेस चल रहा होता है, बिल्कुल इसी तरह Injection Molding मशीन काम कर रही होती है, सही है। शायद आपको वहाँ पे मशीन पे इतना नहीं नज़र आएगा जैसे अभी इसमें एनिमेशन में आपको क्लियरली एक एक स्टेप दिखाया है।
ठीक है, अब ज़ाहिर है मशीन ऑपरेटर वहाँ जो अमला है वो भी आपको अगर इंडस्ट्रियल विज़िट करेंगे भी तो एक एक चीज़ आपको वो ख़ुद से नहीं बताएंगे। पहली बात आप पूछेंगे तो बताएंगे, आप ख़ुद ऑब्ज़र्व करेंगे, नोट करेंगे तो ठीक है, वरना हर हर चीज़ जो है हर कोई बताता नहीं है, किसी के पास टाइम नहीं होता बताने का। ठीक है, खैर आगे देखते हैं। अब इसमें देखें थर्मोप्लास्टिक्स यूज़ होती हैं, तो मैंने सोचा इसके बारे में भी थोड़ा सा डिस्कस कर लें। थर्मोप्लास्टिक्स ये पैलेट्स जो ऊपर छोटे छोटे आपको ब्लू कलर में नज़र आ रहे हैं, ठीक है, और ये राइट हैंड पे जो टॉयज़ हैं ये आपने भी खेले होंगे कभी बचपन में और हमने भी खेले थे। तो ये ये मतलब ये दिखा रहे हैं कि जो ऊपर जो ये टॉयज़ नज़र आ रहे हैं राइट हैंड साइड पे, इसका वो आप इसको फिक्स करते रहते थे ना, ये भी जो है वो Injection Molding से बनते हैं। ठीक है, अब ये जो थर्मोप्लास्टिक होती है बेसिकली ऐसी प्लास्टिक होती है कि जिसको आप जब मेल्ट करते हैं और दोबारा से उसको आप यानी रिकास्ट करते हैं, ठीक है, तो आप इसमें लिखा है ना ऑलमोस्ट इनडेफिनेटली, आप जितनी दफ़ा चाहें आप उसको मेल्ट करके और एक नया शेप देना चाहें मोल्ड में तो आप दे सकते हैं। ठीक है, मतलब ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ एक दफ़ा उसको मेल्ट किया और उसके बाद जो है वो जो भी उसने शक्ल इख्तियार कर ली मोल्ड में जाने के बाद, उसके बाद आप वो नहीं कर सकते, ऐसा नहीं होता। ठीक है, इसके बरक्स जो थर्मोसेटिंग प्लास्ट थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है उसमें ये होता था, जो यानी इसका उलट, सही ना। थर्मोप्लास्टिक में तो आप रिकास्ट कर सकते हैं इनडेफिनेटली, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक में आप इनडेफिनेटली नहीं कर सकते। ठीक है, खैर तो थर्मोप्लास्टिक्स के कुछ जो है वो कॉमन टाइप्स ये नाम लिखे हुए हैं, आप चाहें तो इनको सर्च करके इनके केमिकल फार्मूला वगैरह भी देख सकते हैं, वैसे आपने पढ़े भी होंगे। और दो तीन बेसिक तो आपको पता होने चाहिए, पॉलीप्रोपाइलीन, पॉलीथाइलिन और पॉलीविनाइल क्लोराइड जिसको पीवीसी भी कहते हैं, इसी तरह पॉलीस्टायरीन भी है, और आगे जो नाम लिखा हुआ है ये बहुत बड़ा है, ठीक है, polyethylene ether, polyethylene etherphthalate and polycarbonate. ठीक है, खैर ये इतने बड़े बड़े नाम ना भी याद करें तो बेसिक आपको जो सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं कौन कौन से, पॉलीप्रोपाइलीन, पॉलीथीन और पॉलीथाइलिन और पॉलीविनाइल क्लोराइड, तो ये तो पता होने चाहिए आपको थर्मोप्लास्टिक्स से। आगे चलते हैं, अब ये बैरल के जोन्स हैं, मतलब जो उसमें शायद पिक्चर में भी आपको दिखाए जा रहे थे। बैरल क्या, यही जो सिलेंड्रिकल होता है ना, जिस पूरा जो कैविटी है जिसके अंदर आपका टर्निंग स्क्रू भी है, ठीक है, और हॉपर से वो फीड किया जा रहा है प्लास्टिक पैलेट, ये पूरा जो हिस्सा है सिलेंड्रिकल ये बैरल है जिस पे हीटिंग एलिमेंट्स भी लगे हुए हैं। तो बैरल के ये कुछ हिस्से बताए मैं, ठीक है, एक फीड वाला हिस्सा है, बैरल के जोन्स हैं ये, जोन्स मतलब उसके यानी रीजन्स, जो शुरू का हिस्सा है जहाँ आप फीड कर रहे हैं उसको फीड वाला पोर्शन कहते हैं। फिर उसके बाद अब इसमें देखें यहाँ पे एक और एक रेयर जोन है, एक सेंटर जोन है और एक फ्रंट है। रेयर का मतलब होता है बैक साइड, पीछे वाला हिस्सा। तो फीट के बाद जो यानी बैक साइड है इस पूरे हिस्से की वो रेयर जोन है, फिर एक सेंट्रल है और फिर फ्रंट वाला जोन है। आगे एक नोज़ल है। नोज़ल का आपके आपको पता होना चाहिए, नोज़ल का हमेशा पर्पज़ ये होता है, हमेशा जब भी आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग में नोज़ल पढ़ेंगे, nozzle increases the velocity whatsoever, कुछ भी आप ये नहीं मतलब सोचिएगा कि शेप कैसा है, शेप कन्वर्जिंग है, डाइवर्जिंग है, ये वो। आप अगर ये सोचते हैं कन्वर्जिंग होता है वो नोज़ल होता है, नहीं भाई डाइवर्जिंग भी होते हैं नोज़ल, ठीक है। नोज़ल का बस काम ये होता है वेलोसिटी बढ़ाना, याद रखिएगा सारी ज़िंदगी, ठीक है। खैर अब इसमें पीछे आपको एक ये भी नज़र आ रहा है पिस्टन प्लंजर टाइप चीज़ ना, कि जिसके ज़रिए आप इस टर्निंग स्क्रू को रेसिप्रोकेट कर रहे हैं। जाहिर सी बात है अब यहाँ पे आप जो एनर्जी यूज़ कर रहे हैं वो एक थर्मल एनर्जी है, मतलब प्लास्टिक में जो प्लास्टिक मेल्ट हो रही है फिर उसको आप इंजेक्ट कर रहे हैं, तो आप बेसिकली दो एनर्जीज़ को यूज़ कर रहे हैं ना, थर्मल एनर्जी और मैकेनिकल एनर्जी। मैकेनिकल एनर्जी के ज़रिए आप स्क्रू को ऑपरेट कर रहे हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं। इसके बाद ये स्क्रू के कंपोनेंट्स कुछ बता दिए, ठीक है। बैक साइड पे इसके स्प्लाइन होता है, ठीक है। फिर ये इसके कुछ पार्ट्स हैं, ऊपर वाला ये जो शुरू का हिस्सा यहाँ से जहाँ से इसकी थ्रेड शुरू हो रही हैं, फ्लाइट लैंड है। फिर ये कितनी डेप्थ है इसकी स्क्रू और इसमें जो, जो उसका बीच का हिस्सा है उसमें डेप्थ कितनी है, फ्लाइट डेप्थ है ये, ठीक है। फिर आपको ये पता होना चाहिए कि पिच ऑफ the screw क्या होती है, distance between two consecutive threads को पिच कहते हैं। तो ये दिखाया हुआ भी है कि दो कंसेक्यूटिव थ्रेड्स के दरमियान जो डिस्टेंस है वो पिच है। फिर डायमीटर इसका बताया हुआ है कि यहाँ से लेके यहाँ तक। डायमीटर में आप इंटरनल नहीं लेते, एक्सटर्नल बेसिकली ले रहे होते हैं कि थ्रेड्स को भी शामिल करके देखें, या दो लाइंस भी दिखाई हुई है ना यहाँ पे, यहाँ से लेके यहाँ तक है, दो हॉरिजॉन्टल लाइंस मेंशन की हुई हैं, ठीक है। फिर ये इसके भी मज़ीद वही जो फीड वाला हिस्सा था, तो फीड का रीजन बनाया हुआ है, ये फिफ्टी परसेंट वाला हिस्सा जो है ये यानी आधा फीड का पोर्शन कहलाता है। फिर ये ट्रांजिशन है, ट्रांजिशन इसलिए क्योंकि यहाँ पे बेसिकली जहाँ आते आते फिर स्टेट कन्वर्जन हो रहा होता है, प्लास्टिक जो है वो लिक्विफाई हो रहा होता है, मेल्ट हो रहा होता है। अब ये मीटरिंग है, मतलब यहाँ से फिर आप उसको जस्ट इंजेक्ट कर देते हैं। ये पूरी फ्लाइट लेंथ है, फ्लाइट लेंथ जो है वो वो एंड वाला है जहाँ से आप बस इसको इंजेक्ट कर रहे हैं, जहाँ से आप इसको इंजेक्ट कर रहे हैं, और जो स्टार्ट का हिस्सा है यानी जब स्प्लाइन ख़त्म होने के बाद जब फ्लाइट लेंथ शुरू हो रहा है वो वाला हिस्सा, ये पूरी जो है वो फ्लाइट लेंथ कहलाती है, ठीक है। सो स्क्रू के कंपोनेंट्स I think कोई इतने मुश्किल नहीं है, क्लियर होंगे आपको। फिर आ जाते हैं ये कि इसमें यूजुअली आगे ना एक नॉन रिटर्न वेल्व होता है, Injection Molding में नॉन रिटर्न वेल्व होता है। तो आपको वैसे तो वेल्व्स को, वेल्व्स का पता होना चाहिए, कुछ लोग वॉल्व्स भी बोलते हैं, वेल्व्स भी इसकी प्रोनाउंसिएशन है। तो वेल्व्स के बारे में आपको पता होना चाहिए कितने टाइप्स के वेल्व्स होते हैं, ठीक है, बेहतर है आपको आपको पता हो। फिर ये कि नॉन रिटर्न वेल्व आपको यहाँ पे यूजुअली क्योंकि यूज़ होता है तो इसके बारे में तो लाजमी पता होना चाहिए कि नॉन रिटर्न वेल्व जो है ऐसा वेल्व होता है जो कि किसी मीडियम को या किसी लिक्विड को या किसी भी चीज़ को जो फ़्लो हो रही है उसको सिर्फ एक डायरेक्शन में फ़्लो को अलाउ करता है, उसकी रिवर्स डायरेक्शन में फ़्लो अलाउड नहीं होता, ठीक है। यहाँ पे ये बात लिखी हुई है, non return valve allows a medium to flow in only one direction and is fitted to ensure that the medium flows through a pipe in the right direction. यानी जिस डायरेक्शन में आप चाह रहे हैं कि फ़्लो हो बस उसी डायरेक्शन में, उसके अलावा फ़्लो नहीं हो रहा होता, ठीक है। मैं ज़रा ये बंद कर देता हूँ ताकि नोटिफिकेशंस तंग ना करें। ओके, मैंने वाईफाई बंद कर दिया ताकि नोटिफिकेशन ना सताएं। आगे लिखा है where pressure conditions may otherwise cause reverse flow, वरना रिवर्स फ्लो भी हो सकता था लेकिन जो नॉन रिटर्न वेल्व है उस रिवर्स फ्लो को रोक देता है। The flow through the non return valve causes a relatively large pressure drop, जिसकी वजह से ड्रॉप हो जाता है ठीक ठाक, which has to be taken into account when designing the system. तो इस चीज़ को जब आप डिज़ाइन कर रहे होते हैं सिस्टम को तो आपको बहुत सारी चीज़ें कंसिडरेशन में रखनी होती हैं। उसमें से एक बात ये इसकी भी होती है कि नॉन रिटर्न वेल्व में जो प्रेशर ड्रॉप होगा उसको किस तरह आप जो है वो को कोप अप करेंगे, ठीक है। फिर आगे ये भी बताया हुआ है कि different types of non return valves होते हैं, स्प्रिंग लोडेड भी होते हैं, स्विंग टाइप भी होते हैं। इन सब की आप पिक्चर देख सकते हैं इंटरनेट पे, तो आपको पता होना चाहिए कि आपको अगर लेट से तस्वीर दिखा दी जाए कि भाई ये वाला स्प्रिंग लोडेड के बारे में अगर पूछ लिया जाए तो कुछ ना कुछ आपको पता हो कि भाई स्प्रिंग लोडेड जो नॉन रिटर्न वेल्व है वो क्या होता है और स्विंग टाइप क्या होता है, क्लैपर टाइप वेल्व क्या होता है, ठीक है। Non return valves are for example used with mixing loops in heating and cooling. जहाँ भी आप हीटिंग एंड कूलिंग के पर्पज सर्व कर रहे होते हैं वहाँ पे नॉन रिटर्न वेल्व्स को यूज़ कर रहे होते हैं to ensure proper operation and with domestic water systems to prevent back flow. जहाँ पे डोमेस्टिक मतलब जो घरेलू वाटर के सिस्टम्स होते हैं, पाइपलाइंस होती हैं, तो वहाँ पे भी जगह जगह नॉन रिटर्न वेल्व्स होते हैं ताकि बैक फ्लो को रोका जा सके। फ्लो सिर्फ यूनिडायरेक्शनल होना चाहिए, ठीक है। खैर अब इसको कंक्लूड करते हैं। जो कुछ भी आपने, ये तो मैंने कुछ छोटी छोटी जो चीज़ें अभी बाद में आपको बताई हैं वो वो हैं जो रिलेटेड हैं कुछ, तो मैंने कहा हो सकता है कि कोई बच्चा क्योंकि उसी में थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है या स्क्रू है उसके बारे में कोई जानना चाहे तो वो मैंने बता दिया, बहुत ज़्यादा लंबी चौड़ी कहानियाँ नहीं कर रहे। अब इसको कंक्लूड करते हैं Injection Molding को कि इंजेक्शन मोल्ड, असल चीज़ तो Injection Molding है, तो इसका प्रिंसिपल आपको पूरा बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, पूरा प्रोसेस क्या होता है। मैंने एक ही जो ये स्लाइड है इसमें कवर कर लिया है, तो ताकि आपको कोई ज़्यादा ना बहुत टाइम खींचे और ना इसमें कोई परेशानी हो। तो यहाँ पे ये बताया हुआ है कि Injection Molding of thermoplastic polymers यानी plastic pellets are fed from a hopper into a reciprocating screw Injection Molding machine. सबसे पहले तो यही करते हैं ना, जो आपने स्लाइड्स में भी यही देखा है अभी कि सबसे पहले हॉपर के ज़रिए आपने प्लास्टिक पैलेट्स को क्या किया था? फ़ीड किया था, ठीक है? किसके अंदर? Reciprocating screw injection molding machine. अब मैंने वाईफाई ऑन किया तो अब दूसरी नोटिफिकेशन में परेशान करनी खैर, ठीक है? तो वेयर they are melted, अब हीटिंग एलिमेंट्स उसमें लगे हुए थे, तो हीटिंग एलिमेंट्स की वजह से वो प्लास्टिक पैलेट्स क्या हुए थे फिर? मेल्ट हुए थे। By the mechanical energy exerted by a turning screw and by heaters. मैंने अभी आपको दो ही बातें बताई थी, दो ही एनर्जी हम यहाँ पे सर्व कर रहे हैं, एक थर्मल एनर्जी हीटर्स की और एक मैकेनिकल एनर्जी जो टर्निंग स्क्रू की है। और आगे लिखा हुआ है कि हीटर्स जो हैं वो अरेंज अलोंग the barrel, तो आपने देख लिए थे कि पूरे बैरल पे जो है वो हीटर्स लगे हुए हैं जगह जगह। कोई ना कोई तंग कर रहा होता है। अब ये जो है ना, ये कहीं से कौवा आ गया है, अब ये बोले जा रहा है, अब मैं कुछ नहीं कर सकता भाई इसका। खैर, तो the screw moves forward, जो सेंट्रल होता है स्क्रू वो फॉरवर्ड मूव होता है, injecting the molten plastic into the mould. तो आपने ये देखा था कि स्क्रू जब रेसिप्रोकेट करता है तो वो आपका जो प्लास्टिक होता है जो मेल्ट हो चुका होता है उसको अंदर मोल्ड में फिट कर देता है, ठीक है, इंजेक्ट कर देता है। After the plastic has solidified, ये जो राइट मोस्ट पोर्शन है जहाँ पे प्लास्टिक की सॉलिडिफिकेशन हो रही है मोल्ड के अंदर, the mould is open, clamping खोल दी जाती है, and the moulded piece is ejected. और जो आपने देखा कि फाइनल जो आपका पार्ट है मोल्डेड वो इजेक्ट कर दिया जाता है, ठीक है, उसके लिए इजेक्टर पिन से आपने देखा था किस तरह बाहर निकल जाता है। तो ये अगर मतलब लुब्बे लुबाब देखा जाए पूरा इस, उसका, तो एक स्लाइड में मैंने कोशिश किया आपके पूरे बाद कवर कर दी जाए कि आपसे कोई अगर डायरेक्टली Injection Molding पूछे तो आप ये बता सकते हैं कि भाई बस ये है, इतनी सी बात है, सही है। So that's all for today. Questions आप मुझसे पूछ लीजिएगा, जब टाइम किसी भी टाइम चाहें आप मुझसे पूछ सकते हैं, तो कोई ऐसी प्रॉब्लम की बात नहीं है। So thank you very much, have a nice day, अल्लाह हाफिज़।